30 Days Weight Loss Challenge आपकी इस जर्णी को हम और इजी बनाने के लिए अपने ही चैनल पर कुछ एक्योप्रेशर पॉइंट्स ही बताएंगे जो आपकी इस जर्णी में वेट लॉस करने के लिए आपको हेल्प करेंगे तो अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्स्राइब कर दें तो आईए स्टार्ट करते हैं आज का योगा जो टोटली बिगनर्स के लिए है स्टार्टिंग में हम वाम अप करेंगे तोनों हाथ कमर पे और आराम आराम से आप अपने पैरों को उठाएंगे हम अब जोगिंग करते हैं ब्रेधिंग को नॉर्मल रखेंगे कम से कम एक मिनट तक आप जोगिंग करेंगे अब हम करेंगे फ्रेंट किक अपने दुनों हाथ कमर पे रखेंगे और अपने पैर को सामने की तरफ सीधा उठाएंगे आप जितना उठा पा रहे हैं उतना ही अपने पैर को उपर लेकर आएंगे यह हम करेंगे ट्वंटी काउंट तक आप खुद से काउंट करते रहेंगे इसी तरह हम करेंगे अब साइड केक यह भी सेम ट्वंटी टाइम्स ध्यान रखेंगे कि आप साइड में ऐसे ना जुकेंगे बिलकुल सीधे रहेंगे अब अगर आपको पैरों में थोड़ा खिचाब मैसूस हो रहा है तो फिर हल्की सी जॉगिंग करेंगे अब हम करेंगे बैक साइड के लेकिन वो अपने हाथों के साथ करेंगे अपने दोनों हाथों को भी उपर लेकर जाएंगे और अपना एक पैर से किक करेंगे 3 2 3 4 Relax ये भी सेम हमने 20 टाइम्स कर आये अब थोड़ा सा body को rest देंगे दोनों पैरों में gap दोनों हाथ साइड में body सीधी और सिर्फ breathe करेंगे Inhale Exhale Inhale Exhale Inhale Exhale Relax अब हम करेंगे साइड स्ट्रेच अपने दोनों पैरों में अपने शोल्डर लेवल का gap रखेंगे अब एक हाद आपका कमर पे एक हाद सीधा उपर सबसे पहले हम inhale करेंगे और exhale करते हुए साइड में जितना आप जा सकते हैं उतना जाएंगे और अपने हाद को बलकुल सीधा रखेंगे फिर इन्हेल करते हुए सीधे hand change करेंगे अपना Inhale Exhale फिर इन्हेल चेंज इसको हम 10-15 ताइम करेंगे यह थर्ड ताइम था हमारा अब फूर्ट फाइव जितना साइड में स्टेच कर सकते हैं उतना हम पूरा अपने साइड से देंगे 7-8 Inhale and exhale bend 9-10 अगर आपको थकान महसूस हो रही है तो 10 के बाद आप rest ले सकते हैं 11 12 12 13 14 15 15 Relax repeat आपको इसमें पूरा side stretch फील हुआ होगा अपनी बॉड़ी में अब हम अपने पैरो को ठच करेंगे पहले पैरों में पूरा गैप लगे र नगए अपना जितना आप अपने पैरों में गैप कर सकते हैं और जितना आपका balance ही से बन पा रहा है उतना अब अपने right hand से left leg को touch करेंगे and left से right को ये आपके उपर हैं कि आप नीचे तक कितना जा पा रहे हैं अगर आपका हाथ सिर्फ आपके नीचे तक जा रहा है तो आप नीचे को touch करेंगे और उपर वाला हाथ बिलकुँ सीधा सेम ऐसे और अगर आप अपने अंगोठे को चुपा रहे हैं नीचे जाकर तो ये चीज आप अपने अंगोठे को चुएंगे और अपने एक हाथ को उपर रखेंगे सीधा ठीक है अब हम इसको start करते हैं ये हम करेंगे 20 टाइम्स इसको हम start करते हैं और हमारी breathing जो है रहेगी वो इसमें normal रहेगी start अब हम दोनों हाथ अगर आपके हाथ नीचे तक आप आ रहे हैं तो दोनों हाथों को नीचे रखेंगे नहीं आप आ रहे हैं अगर आपके हाथ नीचे तो अब आप अपने हाथ लॉक करेंगे और फिर हर कसा नीचे की साइड अपनी body को push करेंगे बहुत अराम से जादा stretch नहीं करना है body को relax वापस आ जाएंगे दोनों पैरों को मिलाएंगे और फिर से हम start करेंगे अपनी jogging relax अब हम करेंगे forward bend अपने दोनों पैरों को मिला लेंगे कुछ लोगों का balance पैर मिलाके नहीं बनता है तो वो अपने पैरों में थोड़ा सा gap रखेंगे जिससे उनका balance बना रही ठीक है अब हम करेंगे forward bend दोनों पैरों को मिलाएंगे दोनों हातों को उपर लेकर जाएंगे one inhale सास लेते हुए उपर two exhale down आप से जितना नीचे जुका जा रहा है उतना ही नीचे जुकेंगे फिर से inhale उपर exhale down five inhale six exhale अपने आपको lower back से पुश करेंगे नीचे आने के लिए seven eight nine ten अब हम करेंगे five second hold one two three four five inhale करते हुए उपर आएंगे and exhale करते हुए down अब हमने forward bend क्या है तो अब हम इसका counter pose करेंगे इसका counter pose होगा back bend दोनों पैरों में shoulder level जितना gap रहेगा दोनों हाथों को कमर पे रखेंगे दोनों elbow को पीछे के side push करेंगे chest open करेंगे and अब inhale करते हुए हम back bend करेंगे इन्हेल एक्जेल करते हुए forward bend नेक बिल को सीधी रहेंगे आपकी सामने नीचे नहीं जुकाएंगे गर्दन three four ध्यान रखेंगे back bend करते हुए आपकी आंके बन ना हूँ five six exhale former bend seven inhale eight exhale nine ten eleven seven ले तुमें पीछे जाएंगे twelve four bend relax अब अपनी बॉड़ी को फिर से थोड़ा शेक करेंगे हातों को लूज चोड़ेंगे और हलकिसी जॉगिंग करेंगे अब हम बैठ जाएंगे अब हम करेंगे cat pose cat and cow pose आपके दोनों हाथ आपके बिलकुल shoulder के नीचे रहेंगे दोनों पैरों में चितना आपके हाथों में gap है उतना ही आपके knees में भी gap रहेगा अब हम inhale करते हुए अपनी neck को उपर लेकर जाएंगे और कमर को नीचे की side push करेंगे inhale one two exhale कमर को उपर उठाएंगे neck को नीचे की side लेकर जाएंगे three inhale four exhale five six अपनी पूरी बॉडी में stretch को feel करेंगे seven eight यह हम करेंगे 20 काउंट्स तक nine ten eleven seven inhale twelve exhale thirteen fourteen fifteen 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 sixteen seventeen seventeen पूराइ stretch करेंगे बॉडी को eighteen twenty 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 अब हम आएंगे child pose में and rest normal breathing के साथ child pose में रेस्ट करेंगे अब हम करेंगे पर्वतासन अपने नीज को मिला देंगे हाथ उमें गैप रखेंगे अपने पंजो पर अपने पूरा वेट लेकर जाएंगे अब अपने हाथ हो और पंजो पर ही अपकी पूरी बॉडी का वेट रहेगा hold करेंगे 10 सेकेंड one two three four five कोशिश करेंगे आपका पूरा पैर मैट से लगे रहें six seven eight nine ten relax चाहिर पोज में आ जाएंगे फिर से यह आसन हम five times करेंगे ten second holding के साथ फिर से परवत आसन hold ten second one two three four five six seven eight nine nine ten down child pose five five six seven eight nine ten ten rest rest five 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 seven seven eight nine ten down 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 child pose five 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 seven eight nine nine ten relax वापस child pose and rest अपने हादों को भी थोड़ा जरेस्ट में रखेंगे अब अब हम प्लेट जाएंगे अब हम करेंगे एक्सराइज लैग ग्रेंज अपने दोनों हातों को हम अपने हिप्स के नीचे रखेंगे दोनों पर सीधे स्टार्ट करते हैं two three four five six seven eight nine ten relax अब लाइक चेंज करेंगे one two three four जैसे हमने left leg के साथ किया था सेम वही चीज़ हम राइट के साथ करेंगे five six seven eight nine ten ten relax अब हम करेंगे अर्ध हलासन अर्ध हलासन में हम क्या करते हैं अपने दोनों हाथ हिप्स के नीचे रखेंगे अर्ध अपने दोनों पैरों को 90 डिग्रे पर उठाएंगे और वहाँ पे ten seconds hold करेंगे inhale exhale अब अपनी ब्रीधिंग को बिलकुल नॉर्मल रखेंगे hold नहीं करेंगे यहीं पर ten seconds अपने पैरों को hold करेंगे one two three four five six seven eight nine अब बहुत ही अराम से अपने पैरों को सीधा नीचे रखेंगे relax अर धल आसना हम five times करेंगे फिर से अपने पैरों को 90 डिग्रीप उठाएंगे and hold one two three four five six six seven eight nine ten down slowly three three relax फिर से बैरों को अठाएंगे three third time third time hold one two three four five six seven eight nine ten ten slowly down down आएंगे अपने पैरों को straight legs and relax last two times और रहे गया हमारा भी four time फिर अपने पैरों को अठाएंगे इंहेल exhale and hold breathing normal one two three four five six seven eight nine ten down relax one last time first time inhale exhale normal breathing and hold one two three four five six six seven eight nine ten slowly down आएंगे अपने लेक्स को and relax अपने दोनों हाथों को साइड में खोल देंगे अपने पैरों में थोड़ा सा गैप रखेंगे and breathe inhale exhale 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 अब अपने दोनों पैरों को फोल्ड करेंगे और साइड करबट लेकर आप बैट जाएगे अब हम अपनी बॉड़ी को रेस्ट देने के लिए यौगिक ब्रेदिंग करेंगे तो सबसे पहले दोनों हातों की हम ज्यान मुद्रम बनाएंगे अंगुठे और उंगली के सिफ टिप टच करेंगे और अपनी नीज के ऊपर दोनों हातों को रख देंगे आखे बंद अपना पूरा ध्यान अपनी बॉड़ी पर और अपनी ब्रेदिंग पर ध्यान रखेंगे कि सांस लेते हुए आपका पेट फूले और सांस शुरत वे आपका पेट अंदर जाए यौगिक ब्रेदिंग पे हम अपनी जो ब्रेदिंग है उसको नेवल तक फील करते हैं और नेवल से ही उसको एक्जील करते हैं इन्हेल करते हुए हम अपनी नेवल तक अपनी ब्रेदिंग को फील करेंगे इन्हेल एक्सेल 5 तक हम इन्हेल एक्सेल करेंगे आप एक्सेल करेंगे एक्सेल करेंगे एक्सेल करें नेयुत प्रेदिंग झाल झाल अपने दोनों हाथों को मिलाएंगे आपस में रब करेंगे हतेली को गरम करेंगे अपनी हतेली को दोनों आखों के उपर रखेंगे आखेंगे खोलेंगे बंद करेंगे हतेली के अंदर ही दूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरू अपने हाथेली को देखते हुए ही आखी खोलेंगे आज जितने भी हमने आसन करें हैं वो आपकी बॉड़ी को बैलेंस करेंगे एंड मेटापॉलिस को बहुत अच्छा कर देंगे जिससे आपको वेट लोस करने में बहुत हेल्प मिलेगी थैंक यू बहुत है